तो hello hi everyone. So hello hi everyone, मेरा नाम गौतम लखानी है and I welcome you all to Rank Secure IAS Academy. आज के इस सेशन में गाइस हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं इंडिया म्यांमार रिलेशंस के बारे में, यानी कि जो आज का हमारा ये सेशन है इसमें हम डिटेल के साथ जाकर के डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से इंडिया और म्यांमार दोनों के बीच में जो है रिलेशनशिप्स हमें देखने को मिली। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आज की डेट में जो करंट में Military Coup है उसको भी डिस्कस करेंगे, इंडिया के लिए क्या कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं वो भी यहाँ पर देखेंगे और साथ ही साथ यहाँ पर हिस्टोरिकल Background को भी समझेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। आज के सेशन को शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए। इन्फॉर्मेशन यहाँ पर यह है कि Unacademy लेकर के आया है आप लोगों के लिए Unacademy प्रॉमिस। That is, अगर आप फिलहाल जाकर के Unacademy का टू ईयर का Subscription प्लान लेते हैं एंड अनफॉर्चुनेटली आफ्टर टू इयर्स आपका UPSC एग्जाम क्लियर नहीं होता है किसी रीजन से, तो Unacademy यहां पर आपके Subscription प्लान को एक साल के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सटेंड कर देगा। ये जो ऑफर है ये सात जुलाई तक के लिए वैलिड है। साथ ही साथ यहाँ पर फिलहाल प्रॉमिस वीक चल रहा है, यानी कि अगर आप Unacademy का Subscription लेते हैं तो यहाँ पर आपको Unacademy notes free of cost मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पर जो आपका Subscription है वो मेंस तक के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सटेंड कर दिया जाएगा। साथ ही साथ एसएससी और बैंक का Subscription भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर Unacademy प्रॉमिस और टेस्ट सीरीज भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। बाकी कॉम्बो प्लान्स पे आपको 25% तक का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। टेस्ट सीरीज की यहाँ पर अगर हम बात करें तो अस्सी टेस्ट आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें पचास है प्रीलिम्स के और तीस है मेंस के। इसकी जो कॉस्ट है वो वैसे थर्टी थाउजेंड है, बट ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी अगर आप एक साल या उससे ज्यादा का Subscription लेते हैं तो। साथ ही साथ कॉम्बो ऑफर्स पर आपको पच्चीस परसेंट तक का डिस्काउंट देखने को मिलेगा और जब आप यूज करते हैं हमारा रेफरल कोड रैंक टेन तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट भी यहाँ पर मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें तो महा Subscription ऑफर भी है, यानी कि अगर आप वन ईयर का प्लान फिलहाल लेते हैं तो आपका जो प्लान है मेंस ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट वैलिड कर दिया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर ट्वेंटी बुक्स जो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवरेज कराएंगी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलेंगी। लोन की फैसिलिटी भी है जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट पर। साथ ही साथ scholarship test एवरी संडे होता है जिसके अंदर आप फ्री ऑफ कॉस्ट एनरोल कर सकते हैं by using our referral code. इसके अलावा सात जुलाई से कुछ नए बैचेस भी शुरू होने जा रहे हैं। रिवीजन बैचेस हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन एस्पिरेंट्स के लिए जिसमें आपका प्री कम मेंस का रिवीजन कराया जाएगा। साथ ही साथ वन ईयर के बैचेस हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू एस्पिरेंट्स के लिए और टू ईयर के बैचेस हैं ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट्स के लिए जिसमें आपको कंप्लीट सिलेबस कवरेज कराया जाएगा। ICONIC और PLUS दो तरीके के Subscription प्लान है जिसमें आप एनरोल कर सकते हैं। ICONIC में कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स हैं। वहीं फीस की बात करें तो ICONIC में फीस भी थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है बिकॉज ऑफ द बेनिफिट्स। वहीं जब आप यूज करेंगे रैंक टेन हमारा रेफरल कोड तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल ही जाएगा। बाकी काफी सारे कॉस्ट एफिशिएंट कॉम्बो प्लान्स हैं जिनको आप अवेल कर सकते हैं। तो प्लीज जाएं जाकर Unacademy को सब्सक्राइब करें, अपनी प्रिपरेशन को बूस्टअप करें और यूज करिएगा हमारा referral code rank ten for extra ten percent discount. So good evening everyone, चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे सेशन की। देखिए जो आज का हमारा ये सेशन है ये बेसिकली काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है because in this session we are going to discuss about the Myanmar. Myanmar क्या है? म्यांमार की अगर आप लोकेशन को समझने की कोशिश करें तो here you can see the Myanmar, यहां पर आपको म्यांमार देखने को मिलेगा।
और कहीं ना कहीं जब हम बात करते हैं म्यांमार की, तो इंडिया के लिए, आर कंट्री इंडिया, इंडिया के लिए म्यांमार इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? बिकॉज अगर हमें साउथ ईस्ट एशिया में एक्सेस चाहिए तो साउथ ईस्ट एशिया में एक्सेस पाने के लिए म्यांमार में एक्सेस होना, म्यांमार में अपनी पकड़ मजबूत होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसीलिए म्यांमार को कहीं ना कहीं क्या कहा जाता है, साउथ ईस्ट एशिया का गेटवे भी बोला जाता है। तो जब आप म्यांमार की बात करते हैं, अगर आप म्यांमार को थोड़ा सा क्लोजली समझने की कोशिश करें तो आप यहां पर देख पाएंगे कि चार इंडियन स्टेट्स हैं जिनके बॉर्डर म्यांमार के साथ शेयर होते हैं, जिसमें सबसे नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो हमें मिजोरम देखने को मिलता है। उसके ऊपर यहां पर अगर आप देखें तो आपको मणिपुर देखने को मिलता है, और मणिपुर के ऊपर अगर आप बात करें तो यहां आपको नागालैंड देखने को मिलता है, एंड then here Arunachal Pradesh. तो कहीं ना कहीं जब आप यहां पर देखते हैं तो अरुणाचल प्रदेश, साथ ही साथ अरुणाचल के अलावा यहां पर हमें देखने को मिलता है नागालैंड, और नागालैंड के बाद हमें यहां पर देखने को मिलता है मणिपुर, और इसके साथ साथ हमें यहां पर देखने को मिलता है मिजोरम। इन स्टेट्स के जो बॉर्डर हैं वो कहीं ना कहीं किससे, म्यांमार के साथ शेयर होते हैं। तो कहीं ना कहीं नॉर्थ ईस्ट इंडिया के लिए म्यांमार काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नॉर्थ ईस्ट के अंदर पीस के लिए म्यांमार काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अब हम इस सेशन के अंदर पूरा डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे इंडिया म्यांमार के रिलेशंस को, कि किस तरीके से हिस्टोरिकली चीजें रही और आज की डेट में क्या कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं म्यांमार के अंदर, जो ये तख्ता पलट हुआ, Military Coup हुआ उसके बाद से। तो हर एक चीज को यहां पर कवर करेंगे, एक एक चीज को समझेंगे। देखिए, जब हम बात करते हैं इंडिया और म्यांमार की, दोनों देशों के बीच में हमें कल्चरल रूट्स भी और हिस्टोरिकल रिलेशंस भी देखने को मिलते हैं। जब आप कल्चरल रूट्स की बात करते हैं तो दोनों देशों के बीच में कल्चर के नाम पर आपको बुद्धिज्म एक इंपॉर्टेंट की एलिमेंट देखने को मिलेगा। बुद्धिज्म के साथ साथ हमारा लैंग्वेज भी जो है कहीं ना कहीं काफी ज्यादा सेम है। लैंग्वेज के अलावा एथनिसिटीज भी काफी ज्यादा हमारी सिमिलर है। तो कल्चरल रूट्स जो है दोनों कंट्रीज के अंदर हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं, कल्चरल टाइज दोनों कंट्रीज के अंदर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। वहीं जब हम बात करते हैं हिस्टोरिकल रिलेशंस की, तो हिस्टोरिकल रिलेशंस अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, बिकॉज जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि जब हम बात करते हैं हिस्टोरिकल रिलेशंस की, तो सबसे पहले म्यांमार का नाम कब आता है हमारे माइंड में, हमारे सामने, हम जब बात करते हैं बर्मा की, तो आप सब लोगों को ध्यान होगा जब हम बात करते हैं बर्मा की तो आप सबको पता है कि भाई ब्रिटिश इंडिया से ही कहीं ना कहीं यहाँ पर हमारे रिलेशंस हैं। बहादुर शाह जफर को जो है क्या भेजा था, after the revolt of 1807 Burma depose कर, डिपोर्ट कर दिया गया था। रीजन कि भाई यहां पर जब उन्होंने 1857 लीडरशिप दिखाई रिवोल्ट के अंदर, तो उस बेसिस पर क्या करा गया, यहां पर बहादुर शाह जफर को जो है अरेस्ट कर लिया गया और उनको बर्मा डिपोज कर दिया गया। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमें यहां पर देखने को मिल जाती हैं। साथ ही साथ जब हम यहां पर बात करते हैं म्यांमार की, तो म्यांमार और इंडिया आफ्टर द इंडिपेंडेंस जो रिलेशनशिप शेयर करते हैं वो करते हैं ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप के बेसिस पर। 1951 में दोनों देशों के बीच में एक ट्रीटी होती है जिसका नाम है ट्रीटी ऑफ Friendship between the India and Myanmar. और इसी ट्रीटी के साथ ही दोनों देशों के बीच के रिलेशंस एस्टैब्लिश होते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली क्या होता है, अनफॉर्चुनेटली म्यांमार के अंदर पॉलिटिकल क्राइसिस हमें देखने को मिलते हैं, Military Coup हो जाता है, जिस वजह से म्यांमार के साथ हमारे रिलेशंस थोड़े से खराब हो जाते हैं, मतलब स्टेबल नहीं रहते आफ्टर 1962। आगे चल करके प्रधानमंत्री राजीव गांधी के टाइम पर 1987 में जब राजीव गांधी जाते हैं और जाकर के म्यांमार में विजिट करते हैं, तो तब से दोनों देशों के बीच में कहीं ना कहीं हम क्या देखते हैं कि इंपॉर्टेंट रिलेशन हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ जब अगर आप यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज को समझने की थोड़ा सा कोशिश करें तो हम यहाँ पर क्या देखते हैं कि अगर आप म्यांमार की बात करें तो म्यांमार के साथ लगभग लगभग हमारा 1600 किलोमीटर लंबा जो है टेरेस्टेरियल बॉर्डर देखने को हमें मिलता है, है ना भाई। चार स्टेट है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, इन चार स्टेट्स का बॉर्डर हमारा म्यांमार के साथ लगता है। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पर बात करें तो दोनों देश मैरीटाइम बॉर्डर भी बहुत बड़े लेवल पर यहाँ पर शेयर करते हैं। तो इन्हीं वजह से कहीं ना कहीं काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट म्यांमार हमारे लिए हो जाता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि म्यांमार हमारे लिए जियोपॉलिटिकली काफी ज्यादा सिग्निफिकेंट है, जियोपॉलिटिकली हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम यहाँ पर क्या देखते हैं कि साउथ ईस्ट एशिया में अगर इंडिया को अपनी पकड़ बनानी है, इंडिया को एक्सेस चाहिए, Indonesia, Java, Sumatra, Cambodia, Thailand, इन सब कंट्रीज में अगर हमें एक्सेस चाहिए तो म्यांमार उसमें हमारे लिए एक की फैक्टर हो जाता है। तो कहीं ना कहीं इंडिया म्यांमार के रिलेशंस अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो जब हम बात करते हैं राजीव गांधी के टाइम की, तो जैसे कि आपको पता है कि भाई राजीव गांधी के टाइम पर और उसके बाद इंडिया क्या करता है, इंडिया नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी को फॉलो करता है। हम गुजराल डॉक्ट्रिन की जब बात करते हैं तो गुजराल डॉक्ट्रिन के टाइम पर मैंने आपको बताया था कि during the time period of I K Gujral and Gujral doctrine was there, तो कहीं ना कहीं हम क्या देखते हैं, इंडिया नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी को फॉलो कर रहा है। तो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी में हमने म्यांमार के साथ काफी अच्छे रिलेशंस बनाने की कोशिश करी। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं आगे चल करके, तो हम क्या करते हैं, act east policy, PV Narasimha Rao साहब के टाइम पर एक्ट ईस्ट पॉलिसी हमें यहां पर देखने को मिलती है। और उस एक्ट ईस्ट पॉलिसी में हम क्या करते हैं, म्यांमार के साथ अपने टाइज को मजबूत करने का काम करते हैं, बातचीत शुरू होती है। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमें यहां पर देखने को मिल जाती हैं। इन सब के पीछे एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट क्या है, यहां पर अगर आप बात करें तो इंडो पैसिफिक पर इंडिया की पकड़ और साथ ही साथ म्यांमार का एक लैंड ब्रिज का काम करना साउथ एशिया के लिए के बीच में और साउथ ईस्ट एशिया के बीच में। तो कहीं ना कहीं ये सब चीजें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। आगे चल करके मोदी जी के टाइम की जब हम बात करते हैं तो मोदी जी के टाइम पर हमें क्या देखने को मिलता है, मोदी जी के टाइम पर हमें लुक ईस्ट पॉलिसी देखने को मिलती है।
और इस लुक ईस्ट पॉलिसी की जब हम बात करते हैं तो हम यहाँ पर काफी ज्यादा आज की डेट में और ज्यादा स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस दोनों देश शेयर करते हैं। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर रिलेशनशिप में देखने को मिल जाती हैं। अब जब बात करते हैं म्यांमार की, रिसेंटली क्या हुआ, रिसेंटली अगर फिलहाल अभी बिल्कुल हाल ही की बात करें तो recently India is the member of non permanent member of United Nation Security Council. और अभी हमें क्या देखने को मिला कि फर्स्ट फरवरी में म्यांमार के अंदर Military Coup हो गया, मिलिट्री ने तख्ता पलट कर दिया, जिसके बाद हम क्या देखते हैं कि जो आंग सान सू की हैं उनकी जो रूलिंग पार्टी थी उसको यहाँ पर जो है खत्म कर दिया गया है। साथ ही साथ आंग सान सू की के ऊपर जो है इलेक्शन फ्रॉड के चार्जेस लगा दिए गए हैं, उन्हें हाउस अरेस्ट कर दिया गया है और मिलिट्री ने पूरा का पूरा तख्ता पलट कर दिया है। और Military Coup के बाद जब वहां के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं सड़कों पर तो मिलिट्री उन्हें बहुत बुरी तरीके से सप्रेस भी कर रही है। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमें देखने को मिल रही हैं आज की डेट में। तो क्या हुआ, जब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में म्यांमार के ऊपर आर्म्स एम्बार्गो लगाने की बात करी गई, यानी कि आर्म्स सैंक्शन लगाने की बात करी गई, तो उस टाइम पर इंडिया ने वोटिंग के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करा। रीजन, इंडिया ने वोटिंग में पार्टिसिपेट इसलिए नहीं करा बिकॉज उस टाइम पर चाइना और रशिया दोनों कंट्रीज यहां पर एब्सटेन कर चुकी थी, यानी कि ये दोनों भी वोटिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रही थी। तो हमने क्या करा, हमने यहां पर जो है बेसिकली इंडिया ने भी एब्सटेन करा, बिकॉज अगर इंडिया यहां पर हार्श ट्रीटमेंट दिखाएगा म्यांमार के साथ आज की डेट में, तो कहीं ना कहीं उसका फायदा किसको मिलेगा, उसका फायदा किसको मिलेगा, उसका फायदा चाइना को मिलेगा। चाइना क्या करेगा, चाइना यहां पर अपनी नजदीकियां म्यांमार के साथ बढ़ाने की कोशिश करेगा। तो इसीलिए इंडिया ने इस टाइम पर जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है वहां पर क्या ऑब्जेक्टिव उठाया, इंडिया ने कहा कि हमें जो भी इश्यूज हैं उन्हें पीसफुली रिजॉल्व करना चाहिए, हमें म्यांमार के साथ बातचीत करनी चाहिए और यहां पर काम करना चाहिए। हालांकि इंडिया ने ये बात बोल दी कि भाई वायलेंस का इस्तेमाल करना गलत है, because India is a non permanent member of United Nation Security Council. तो इंडिया अपनी जिम्मेवारी को भी निभा रहा है और एक बैलेंस भी बना करके चल रहा है। तो हाल फिलहाल में ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर ज्योति का कमेंट है कि सर लुक ईस्ट पॉलिसी को एक्सप्लेन करिए। देखिए ज्योति, जब हम बात करते हैं पीवी नरसिम्हा राव के टाइम की, पीवी नरसिम्हा राव के टाइम पर हम क्या देखते हैं, एक्ट ईस्ट पॉलिसी की बात हुई, यानी कि जब इंडिया ने अपने आप को ग्लोबलाइजेशन की तरफ लेकर के चला, एलपीजी रिफॉर्म्स हमने करी, तब हमने साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज की तरफ देखा कि वो हमारे लिए एज अ मार्केट के तौर पर भी काम आ सकती हैं और कहीं ना कहीं हमारे ट्रेड और डेवलपमेंट में एक की रोल प्ले कर सकती हैं। तो एक्ट ईस्ट पॉलिसी के अंदर हमने क्या करा, जो हमारी साउथ ईस्ट कंट्रीज हैं, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज, उनके साथ बातचीत करनी शुरू करी, डिप्लोमेटिक टाइज को और ज्यादा बेहतर करना शुरू करा। और लुक ईस्ट पॉलिसी की जब हम आज की डेट की बात करते हैं तो हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर इन कंट्रीज के साथ अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में बहुत बड़े लेवल पर काम कर रहे हैं। जैसे कि अगर आप म्यांमार की बात करें तो म्यांमार के अंदर हम बहुत बड़े लेवल पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहे हैं। हम ट्राइलेटरल हाईवे भी बना रहे हैं जो कि इंडिया को म्यांमार से होते हुए थाईलैंड तक जोड़ेगा। हम साथ ही साथ यहाँ क्या कर रहे हैं, हम Kaladan multi modal transit project के ऊपर भी काम कर रहे हैं। तो इस तरीके से आज की डेट में हम ये सब चीजें कर रहे हैं। तो लुक ईस्ट पॉलिसी के अंदर हम कहीं ना कहीं अपने अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को, स्ट्रेटेजिक रिलेशंस को और ज्यादा एम्फेसाइज कर रहे हैं। तो ये सब चीजें हमें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। यहाँ पर संगीता का कमेंट है कि क्यों, अभी संगीता उस चीज को डिस्कस करेंगे कि क्यों ये Military Coup हुआ, क्यों तख्ता पलट हुआ, अभी उसी चीज के ऊपर हम बात करेंगे। मैं, मैं आपको आपके नॉलेज के लिए बता दूं कि म्यांमार के अंदर ये Military Coup पहली बार नहीं हुआ है। This is the third time, तीसरी बार ये Military Coup हो रहा है म्यांमार में। इसकी क्या पॉलिटिकल हिस्ट्री है उसके बारे में भी अभी बात करेंगे, ठीक है। यहां तक I hope आपको समझ आ गया होगा। आपका किसी का कोई डाउट है तो प्लीज आप अपना डाउट मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ लें। कोई डाउट हो यहां तक तो, डाउट नहीं है तो अब आगे चलेंगे, बात करेंगे म्यांमार की पॉलिटिक्स की, ठीक है। अब उसको भी देख लेते हैं। देखिए, जब हम बात करते हैं म्यांमार की, ठीक है, तो आप सब लोगों को पता है कि म्यांमार जो देश एज अ कंट्री आजाद हुआ वो कब हुआ? वो हुआ 1948 में। जनवरी 1948 में हम क्या देखते हैं कि म्यांमार को जो है ब्रिटेन से इंडिपेंडेंस मिली और उसके बाद हम म्यांमार को एज अ इंडिपेंडेंट कंट्री के तौर पर एमर्ज होता हुआ यहाँ पर देखते हैं। जब हम यहाँ पर बात करते हैं म्यांमार की तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में भी मैं बताना चाहूंगा। देखिए क्या था, म्यांमार जो है शुरू से ही एक, मतलब हम जब देखते हैं म्यांमार को तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि थर्ड एंग्लो बर्मीज वॉर में आप सबको पता होगा कि थर्ड एंग्लो बर्मा वॉर जब हम यहाँ पर देखते हैं तो थर्ड एंग्लो बर्मा वॉर जो है बेसिकली कब होता है, वो होता है 1886 में। 1886 में ब्रिटेन क्या करता है, म्यांमार के ऊपर, दैट इज बर्मा के ऊपर कब्जा कर लेता है, ठीक है। बर्मा को एनेक्स कर लेता है, इंडिया का पार्ट बना, ब्रिटिश इंडिया का पार्ट बना लेता है। और 1937 तक म्यांमार जो है वो क्या रहता है, वो ब्रिटिश इंडिया का ही पार्ट बना रहता है। During the second world war, world war के टाइम पर, सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर हम क्या देखते हैं, थोड़े समय के लिए जापान आकर के क्या करता है, म्यांमार के कुछ एरियाज के ऊपर कब्जा कर लेता है। But later on after the whole incidents of this Hiroshima and Nagasaki, जब जापान की कमर तोड़ दी जाती है तो उसके बाद जापान वापस से एरियाज को क्या कर देता है, वापस से ब्रिटेन को वो दे देता है। तो जब ब्रिटेन के पास after the second world war areas वापस आ जाते हैं तो ब्रिटेन क्या करता है, ब्रिटेन फाइनली जाकर के 1948 में म्यांमार को, दैट इज बर्मा को, बर्मा को यहां पर जो है इंडिपेंडेंस दे देता है। अब आप में से ना कई लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि दो नाम आ रहे हैं, बर्मा भी हम कह रहे हैं और म्यांमार भी कह रहे हैं, तो क्या चक्कर है ये। देखिए, जब हम बात करते हैं आज की डेट में जो म्यांमार है उसकी। तो म्यांमार के अंदर एक बहुत बड़ी एथनिक कम्युनिटी है जिसका नाम है बामाज, और उसी को बेसिकली इंग्लिश ब्रिटिशर्स क्या कहते थे, बर्मीज बोलते थे, जिस वजह से उसी कम्युनिटी के नाम, कम्युनिटी के बेसिस पर इन्होंने कंट्री का नाम बर्मा रख दिया, ठीक है। तो ये एक सबसे बड़ा पॉइंट यहां पर है जो कि आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे क्या हुआ, जब 1948 के अंदर बर्मा को इंडिपेंडेंस मिला तो हम यहां पर क्या देखते हैं कि सॉरी बर्मा को जब इंडिपेंडेंस मिला तो हम यहां पर क्या देखते हैं कि ठीक उससे पहले एक यहां पर ट्रांजिशनल गवर्नमेंट हमें देखने को मिल गई थी। ट्रांजिशनल गवर्नमेंट में आंग सांग जो है वो क्या बनते हैं, वो बेसिकली डेप्टी चेयरमैन बन जाते हैं एग्जीक्यूटिव काउंसिल के। तो इस ट्रांजिशनल गवर्नमेंट के बाद हम क्या देखते हैं कि 1948 के अंदर बर्मा जो है यूनियन ऑफ बर्मा करके एक इंडिपेंडेंट रिपब्लिक कंट्री के तौर पर एस्टैब्लिश होता है। <coughs> उससे ठीक एक साल पहले क्या हो जाता है कि जो आंग सांग होते हैं उनकी बेसिकली डेथ कर दी जाती है, उनको असैसिनेट कर दिया जाता है, मार दिया जाता है उनके अदर कैबिनेट मिनिस्टर्स के साथ। हम यहां पर क्या देखते हैं कि 1948 में यूनियन ऑफ बर्मा हमें एक इंडिपेंडेंट रिपब्लिक कंट्री बनता हुआ देखने को मिलता है along with the parliamentary form of system. और साओ श्वे थायक जो है पहले प्रेसिडेंट बनते हैं और उनु जो है वो पहले प्रधानमंत्री बनते हैं बर्मा के, म्यांमार के। उसके बाद हम क्या देखते हैं, ये सीधा सीधा सिस्टम चलता रहता है और 1948 से लेकर के 1962 इंडिया और म्यांमार ठीक ठाक रिलेशन शेयर करते हैं। 1951 में हम लोग ट्रिटी भी करते हैं जिसके बारे में मैंने आपको बताया, ट्रिटी ऑफ फ्रेंडशिप। आगे चल करके क्या हो जाता है, 1962 की जब हम बात करते हैं तो 1962 में आर्मी के जनरल होते हैं जनरल नेविन, वो बेसिकली क्या करते हैं, वो कू डे इटैट कर देते हैं। कू डे इटैट का मतलब क्या हुआ, ये बेसिकली एक फ्रेंच वर्ड है, ठीक है। कू डे इटैट का मतलब बेसिकली ये होता है कि तख्ता पलट कर देना स्टेट का, ठीक है, यानी कि जो सरकार है उसको हटा देना। तो कू डिटैट हमें यहां पर देखने को मिलता है। और हम यहां पर क्या देखते हैं कि एक सोशलिस्ट मिलिट्री गवर्नमेंट एस्टैब्लिश यहां पर हो जाती है। तो बर्मा के अंदर हमें पहली बार मिलिट्री की तरफ से जो तख्ता पलट होता हुआ देखने को मिलता है वो मिलता है 1962 के अंदर। उस टाइम पर क्या होता है कि बहुत बड़े लेवल पर प्रोटेस्ट वगैरह करे जाते हैं मिलिट्री रूल के अगेंस्ट, बट मिलिट्री क्या करती है, हर एक चीज को बुरी तरीके से सप्रेस कर देती है। उस टाइम की जब हम बात करते हैं तो हमें 1975, 76, 77 हमें यहाँ पर स्टूडेंट्स की तरफ से प्रोटेस्ट देखने को मिलते हैं जिन्हें बहुत बुरी तरीके से सप्रेस्ड कर दिया जाता है, दबा दिया जाता है हर एक चीज को। आगे चल करके 1988 के अंदर एक अपराइजिंग होती है, एक बहुत बड़े लेवल पर हम क्या देखते हैं, बहुत बड़े लेवल पर जो है लोग सड़कों पर आ जाते हैं। साथ ही साथ फिर क्या होता है, यहां पर जो है मिलिट्री जुंटा देखने को हमें मिलती है। अब देखिए क्या हुआ, पहले मिलिट्री का कब्जा था, ठीक है, मिलिट्री ने तख्ता पलट कर दिया, बट आज की डेट में 1988 में क्या होता है, मिलिट्री जुंटा हमें यहां पर आती हुई देखने को मिलती है।
मिलिट्री जुंटा भी क्या है? मिलिट्री जुंटा बेसिकली एक तरीके से ऐसा फॉर्म ऑफ सिस्टम है, एक ऐसा अथॉरिटेरियन सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें जो हेड ऑफ द स्टेट है या जो मेन हेड है वो मिलिट्री के ऑफिशियल्स हैं, जैसे कि हम आज की डेट में भी देख रहे हैं। मिलिट्री जुंटा का मतलब क्या है? ये जो मिलिट्री जुंटा है ये जनता जुंटा नहीं है, ये जुंटा है, ठीक है। मिलिट्री जुंटा का मतलब क्या हुआ कि इस तरह की, की गवर्नमेंट का बनना जो कि अथॉरिटेरियन है और साथ ही साथ यहां पर उसके जो हेड हैं वो मिलिट्री कमांडर्स हैं। ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमें यहां पर होती हुई देखने को मिलती हैं। आगे चल करके जब थोड़ा सा यहां पर पॉलिटिकल प्रेशर बनने लगता है तो हम क्या देखते हैं, मई 1990 में, मई 1990 में म्यांमार के अंदर मल्टी पार्टी इलेक्शंस कराए जाते हैं और उस टाइम पर एनएलडी यानी कि national league for democracy, Aung San Suu Kyi की पार्टी जो है वो क्या करती है, वो यहां पर 80% तक की सीट्स जीत जाती है इस इलेक्शन के अंदर। अब जब यहां पर मिलिट्री को ये चीज लगती है तो मिलिट्री यहां पर परेशान हो जाती है कि भाई कैसे ये एक तरीके से पॉलिटिकल पावर, वो भी डेमोक्रेटिक लाइंस की जो बात करती है उसका राइज हो रहा है। तो यहां पर मिलिट्री क्या करती है, आंग सान सूची को अरेस्ट कर लेती है, हाउस अरेस्ट में डाल देती है और दोबारा से मिलिट्री जुंटा ही यहां पर पावर में रहती है। और कहीं ना कहीं हम यहां पर क्या देखते हैं कि ये मिलिट्री जुंटा जो है ये बेसिकली पावर में बनी रहती है। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमें यहां पर देखने को मिलती हैं। तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि एक अथॉरिटेरियन रेजीम हमें जो है म्यांमार के अंदर बहुत लंबे समय तक देखने को मिला। आगे चल करके क्या हुआ, आगे चल करके म्यांमार के अंदर हम क्या देखते हैं कि दो हज़ार सात में, 2007 में वहां पर सैफरन रेवोल्यूशन होता है। सैफरन रेवोल्यूशन कौन करता है? बुद्धिस्ट मॉन्क करते हैं। उस टाइम पर क्या था, म्यांमार के अंदर काफी ज्यादा महंगाई थी, काफी ज्यादा बेरोजगारी थी, काफी ज्यादा आप कह सकते हैं ऑटोक्रेटिक रूल था मिलिट्री जुंटा का। तो यहां पर सैफरन रेवोल्यूशन करा जाता है, बुद्धिस्ट मॉन्क्स एक रेवोल्यूशन खड़ा करते हैं। हालांकि उनके साथ भी गवर्नमेंट बहुत ही हार्शली बिहेव करती है। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं बहुत बड़े लेवल पर प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी। एंड अनफॉर्चुनेट एक और काम ऐसा हो जाता है जो कि म्यांमार के अंदर मिलिट्री जुंटा के लिए बहुत बड़ा सेटबैक होता है, and that is cyclone Nargis. 2008 में हमें साइक्लोन नरगिस आता हुआ देखने को मिलता है म्यांमार में, और उस साइक्लोन नरगिस की वजह से बहुत बड़े लेवल पर डैमेज हमें म्यांमार के अंदर देखने को मिलता है। म्यांमार की हिस्ट्री के अंदर ये सबसे खतरनाक अब तक का जो है साइक्लोन था जिसने सबसे ज्यादा तबाही करी। लगभग लगभग 10 बिलियन यूएस डॉलर्स का नुकसान हुआ और साथ ही साथ लगभग लगभग 2 लाख लोगों की यहां पर डेथ हुई और 10 लाख लोगों के घर उजड़ गए। तो इतना बड़ा जब साइक्लोन यहां पर आया तो उस टाइम पर क्या था कि म्यांमार के ऊपर सैंक्शंस लगे हुए थे।
रीजन कि म्यांमार ने अपने यहाँ पर इस तरीके से अथॉरिटेरियन रेजीम सेटअप करा हुआ था, तो म्यांमार को किसी भी जगह से कोई भी मदद नहीं मिली। मतलब कि म्यांमार को उस टाइम पर बहुत ज्यादा शॉर्टेज महसूस हुई हेल्प की। हालांकि इंडिया ने उस टाइम पर म्यांमार की मदद करी, बट जो एक असिस्टेंस मिल सकती थी म्यांमार को अगर वहां पर एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती, उस लेवल की असिस्टेंस नहीं मिली। तो उस टाइम पर म्यांमार की मिलिट्री युंटा को कहीं ना कहीं महसूस हुआ कि भाई हमें अपने आप को थोड़ा सा ओपन करने की जरूरत है। तो हम क्या देखते हैं कि 2008 में 2008 में यहां पर जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल रेफरेंडम कराया जाता है और यूनियन ऑफ म्यांमार से नाम बदल करके Republic of Union of Myanmar कर दिया जाता है और एक नया कॉन्स्टिट्यूशन यहां पर हमें बनता हुआ देखने को मिलता है म्यांमार के अंदर। मजे की बात क्या, जो ये नया कॉन्स्टिट्यूशन बना इसके अंदर आर्मी ने बहुत चतुराई से अपने हाथ में पावर रखने की कोशिश करी। कैसे? म्यांमार की पार्लियामेंट के अंदर क्या करा, म्यांमार की पार्लियामेंट में अपर हाउस के अंदर 224 सीट्स करी और लोअर हाउस के अंदर 440 सीट्स करी। और आर्मी ने क्या करा, इसमें से आर्मी ने लगभग लगभग 20% सीट्स से ज्यादा अपने पास रखी। भाई 110 सीट इन्होंने रख ली लोअर हाउस के अंदर और आप यहां पर देख सकते हैं 56 सीट्स रख ली इन्होंने अपर हाउस के अंदर। इन सीट्स पे कौन लोग होंगे? इन सीट्स पे वही लोग होंगे जो कि कमांडर इन चीफ जो होंगे आर्मी के, वो अपॉइंट करेंगे। तो ये काम यहां पर म्यांमार ने करा। म्यांमार ने की जो मिलिट्री जुंटा थी उन्होंने अपनी पावर को कम होने नहीं दिया। साथ ही साथ जो और इंपॉर्टेंट मुद्दे थे जैसे कि डिफेंस का मुद्दा हो गया, फॉरेन रिलेशंस का मुद्दा हो गया, साथ ही साथ यहां पर अगर हम बात करें इंटरनल सिक्योरिटी का मुद्दा हो गया, ये सब मुद्दे जो हैं, ये सब की जो चीजें थी वो कहीं ना कहीं मिलिट्री ने अपने अंडर ही रखी। तो ये एक बहुत बड़ा हमें फेरबदल देखने को मिला, यानी कि नाम के कहने को यहां पर एक नया कॉन्स्टिट्यूशन तो बनाया, बट कहीं ना कहीं अपने हाथ में भी मिलिट्री ने पावर रखी कि भाई अगर मान लो हम इलेक्शन से नहीं जा सकते तो हम अपॉइंटमेंट से जाएंगे। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि 110 और 56 लगभग लगभग 166 सीट्स के ऊपर मिलिट्री ने ही अपना कंट्रोल बना करके रखा। आगे चल करके क्या होता है, आगे चल करके मिलिट्री एक और काम करती है इस नए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। मिलिट्री कह देती है कि भाई कोई भी ऐसा इंडिविजुअल म्यांमार का प्रेसिडेंट नहीं बन सकता जिसके फॉरेन रिलेशंस हो। और ये एक बहुत बड़ा सेटबैक था आंग सान सूची के लिए। क्यों था?
बिकॉज जब हम बात करते हैं आंग सान सूची की, तो इनके हस्बैंड जो हैं वो इंग्लैंड के सिटीजन हैं, ब्रिटिश सिटीजन हैं, और इनके जो बच्चे हैं आगे वो भी ब्रिटिश सिटीजन हैं। इसीलिए हम क्या देखते हैं कि 2015 से 2020 आंग सान सूची स्टेट काउंसलर के रोल में रही, वो प्रेसिडेंट नहीं बनी। क्यों? क्योंकि यहां पर जो नया कॉन्स्टिट्यूशन था ये कहीं ना कहीं फॉरबिड करता था उन्हें ये होने से। तो ये चीज हमें यहां पर एस्टैब्लिश होती हुई देखने को मिली। 2010 में क्या होता है, इलेक्शन होते हैं और उस इलेक्शन में मिलिट्री क्या करती है, अपनी ही एक पॉलिटिकल पार्टी भी उतार देती है साथ साथ इलेक्शन में, यानी कि एक प्रॉक्सी पार्टी उतार देते हैं ये इलेक्शन के अंदर। और आंग सान सूची की जो पॉलिटिकल पार्टी थी दैट इज एनएलडी, वो क्या करती है, वो इस इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करती। हम यहां पर क्या देखते हैं कि 2010 में जो इलेक्शन होते हैं उसमें जो ये मिलिट्री की पॉलिटिकल पार्टी होती है यूनियन सॉलिडारिटी डेवलपमेंट पार्टी, इसको 80% तक के वोट मिलते हैं। तो मिलिट्री ने क्या करा, आप यहां पर देख सकते हैं कि 2010 में जो सरकार बनी वो कहीं ना कहीं मिलिट्री के इन्फ्लुएंस की ही सरकार यहां पर आपको बनती हुई देखने को मिल रही है। बट इस टाइम पर इंडिया और म्यांमार के बीच रिलेशंस डेवलप होने शुरू हो गए थे। हमने इनके साथ Kaladan river multi modal project को यहां पर बातचीत शुरू कर दी थी उसको लेकर के। तो ये सब यहां पर पॉलिटिकली हो रहा था। अब क्या होता है, 2012 में हमें बाय इलेक्शन देखने को मिलते हैं और उस बाय इलेक्शन में एनएलडी यानी कि आंग सान सूची की जो पॉलिटिकल पार्टी है वो पार्टिसिपेट करती है। 45 सीट्स के ऊपर ये इलेक्शन होते हैं, उसमें से 43 सीट्स जो हैं वो एनएलडी जीत जाती है। तो कहीं ना कहीं मिलिट्री को एक बहुत बड़ा झटका लगता है ये कि भाई अच्छा, मतलब ये इतनी बड़ी अब ये इन्फ्लुएंस है इनकी। आगे चल करके क्या होता है, आगे चल करके हम ये देखते हैं कि 2015 में इलेक्शन हुए। भाई 2010 से 2015 वही मिलिट्री की जो पॉलिटिकल पार्टी थी, प्रॉक्सी पार्टी, वही सत्ता में रही। 2015 में क्या होता है, 2015 में जो एनएलडी है, national league for democracy, Aung San Suu Kyi की पार्टी, वो यहां पर मेजॉरिटी में आ जाती है, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। और कहीं ना कहीं हम यहां पर क्या देखते हैं, नई पार्लियामेंट बनती है और 2016 में पहली बार नॉन मिलिट्री प्रेसिडेंट जो है म्यांमार का कोई बनता है। तो इस तरीके से म्यांमार के अंदर हमें 2015 में एक political setup, democratic political setup real मायने में वो एस्टैब्लिश होता हुआ देखने को मिला। साथ ही साथ आंग सान सूची उस टाइम पर स्टेट काउंसलर के तौर पर, यानी कि आप कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री के तौर पर यहां पर उन्होंने एक रोल प्ले करा। और इस टाइम पे 2015 से लेकर के 2020 इंडिया ने म्यांमार के साथ काफी सिग्निफिकेंट रिलेशंस यहां पर एस्टैब्लिश करे। फिर क्या होता है, कहानी के अंदर एक और ट्विस्ट है। कहानी के अंदर ट्विस्ट आता है 2020 में। 2020 में अभी रिसेंटली म्यांमार के अंदर इलेक्शन होते हैं और उस इलेक्शन में फिर आंग सान सूची की जो पॉलिटिकल पार्टी है वो एक लैंडस्लाइड विक्ट्री हासिल करती है। कैसे?
अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हमें यह देखने को मिलता है कि 476 सीट्स में से भाई 624 सीट हैं टोटल, 624 में से लगभग लगभग 166 सीट्स तो ऐसी हैं जिसके ऊपर मिलिट्री अपॉइंट करेगी, बची 476 जिनके ऊपर इलेक्शन होगा, है ना। ये जो 476 सीट्स बची जिनके ऊपर इलेक्शन होगा दिस, इनमें से क्या हुआ, 476 सीट्स में से 396 में, यानी कि मोर देन 80% सीट्स पर हम क्या देखते हैं कि आंग सान सूची की पॉलिटिकल पार्टी यहां पर जीत जाती है। और जो मिलिट्री की प्रॉक्सी पार्टी होती है यूएसडीपी, वो कहीं ना कहीं यहां पर सिर्फ और सिर्फ 33 सीट्स ही हासिल कर पाती है। And this was the humiliating defeat for the military. और मिलिट्री को यह चीज बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुई, क्योंकि मिलिट्री को था कि भाई अगर आंग सान सूची फिर सत्ता में आ जाएंगी, फिर पार्टी में आ जाएंगी, पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में आ जाएंगी, फिर से प्राइम मिनिस्टर बनेंगी, तो क्या होगा कि वो कहीं ना कहीं और ज्यादा डेमोक्रेसी लाने की बात करेंगी, मिलिट्री को कहीं ना कहीं वो और ज्यादा दबाएंगी। ये सब चीजें यहां पर हुई। और हम क्या देखते हैं कि फरवरी 2021 में जो दिन था कि जिस दिन यहां पर शपथ लेनी थी, ओथ सेरेमनी थी, उस ओथ सेरेमनी से ठीक पहले फर्स्ट फरवरी 2021 को आंग सान सूची को और जो भी उनके कैबिनेट के लोग थे हर किसी को यहां पर अरेस्ट कर लिया गया, हाउस अरेस्ट कर लिया गया। And since first February 2021 till today हम क्या देखते हैं कि म्यांमार के अंदर पॉलिटिकल क्राइसिस बने हुए हैं, मिलिट्री जुंटा पावर के अंदर हमें देखने को मिलती है, military general commander in chief जो है वो इस टाइम पर म्यांमार के एक तरीके से सुप्रीम हेड है, और साथ ही साथ जो लोग सड़कों पर हैं प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको बुरी तरीके से सप्रेस करा जा रहा है। ठीक है, तो ये था गाइस पूरा का पूरा पॉलिटिकल हिस्ट्री म्यांमार का, जो कि मैंने आपको ब्रीफली समझा दिया। यहां पर आपका किसी का कोई भी डाउट है तो प्लीज आप अपना डाउट मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। डाउट नहीं है, चीजें क्लियर है तो make sure to like the video. अब बात करेंगे कैसे इंडिया और म्यांमार के रिलेशंस इवॉल्व हुए, साथ ही साथ हम यहाँ पर बात करेंगे बायलैटरल रिलेशंस की कि दोनों देश इकोनॉमिक लेवल पर, फिर कनेक्टिविटी लेवल पर किस तरीके से रिलेशंस शेयर करते हैं और बाकी चीजें फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। यहां तक किसी का कोई डाउट तो प्लीज पूछ लें, डाउट नहीं है तो वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आपके लाइक करने से एक मोटिवेशन मिलता है हमें। समझ आ गया है तो भी कमेंट सेक्शन में लिख करके बताएं कि हाँ एवरीथिंग इज क्लियर. ओके, एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। तो अब बात करते हैं रिलेशंस की इवोल्यूशन की। जैसे कि मैंने आपको कहा कि बर्मा के साथ हमारे काफी लंबे समय से कल्चरल टाइज हैं, बुद्धिज्म से हम कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं और कॉलोनियल पीरियड में भी कहीं ना कहीं हम दोनों कंट्रीज ने इंपीरियलिज्म के साइड इफेक्ट्स देखे हैं। साथ ही साथ आगे चल करके क्या होता है कि आंग सान के टाइम पर जो फ्रीडम मूवमेंट चल रहा था, फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा था, उस टाइम पीरियड पर हम क्या देखते हैं, उस टाइम पीरियड पे इंडिया ने काफी ज्यादा मदद आंग सान की करी थी, ठीक है। बट मैंने आपको क्या बताया, आंग सान की असैसिनेशन कर दिया जाता है 1947 में। आगे चल करके क्या होता है, 1948 में जब म्यांमार इंडिपेंडेंट होता है तो म्यांमार के साथ हम लोग डिप्लोमेटिक टाइज करते हैं। साथ ही साथ आगे चल करके हम लोग पीस ट्रिटी भी करते हैं म्यांमार के साथ, फ्रेंडशिप ट्रिटी भी करते हैं। और आगे चल करके हम क्या देखते हैं, 1962 के अंदर डेमोक्रेसी यहाँ पर ओवरथ्रो कर दी जाती है और Military Coup आ जाता है। इंडिया उस Military Coup से थोड़ा सा नाराज था, इंडिया ने कंडेम भी करा उस मिलिट्री रूल को। साथ ही साथ इस टाइम पीरियड का फायदा चाइना ने उठाया और चाइना ने कहीं ना कहीं म्यांमार के साथ अपने रिलेशंस बेहतर करने शुरू करे। आगे चल करके क्या हुआ, इंडिया ने शुरू से ही म्यांमार के अंदर जो भी प्रो डेमोक्रेसी मूवमेंट हुए उनको कहीं ना कहीं सपोर्ट भी करा। हालांकि इंडिया ने उस बात के खिलाफ आवाज भी उठाई जो कि मिलिट्री सप्रेस करती थी, बट स्टिल हम म्यांमार को स्ट्रेटेजिकली खोना नहीं चाहते थे, तो हमने मिलिट्री के साथ भी एक नॉर्मल बैलेंस रिलेशन बना करके रखे। ये सब चलता रहा। आगे चल करके क्या होता है, 1990s में हम क्या देखते हैं, लुक ईस्ट पॉलिसी हम यहां पर देखते हैं और साथ ही साथ हम यहाँ पर एक्ट ईस्ट पॉलिसी के थ्रू यहाँ पर काम करते हैं म्यांमार की तरफ। म्यांमार के साथ जब हम यहाँ पर काम करते हैं, म्यांमार के साथ अपने स्ट्रेटेजिक चीजें डेवलप करना शुरू करते हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि 2015 में जब आंग सान सूची यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टी जब उनकी जीतती है, तो हम यहाँ पर दोनों देश अपना अपॉर्चुनिटीज पे जो है स्ट्रेंथन करने का काम करते हैं, एक एंगेजमेंट यहाँ पर होता है। हम क्या देखते हैं कि 2012 में मनमोहन सिंह जो है म्यांमार जाते हैं, म्यांमार में एक हिस्टोरिकल विजिट होती है आफ्टर द प्रधानमंत्री राजीव गांधी। राजीव गांधी के बाद मनमोहन सिंह यहाँ पर 25 साल बाद म्यांमार जाते हैं। It was a historical meet. प्रधानमंत्री मोदी खुद जो है twelfth ASEAN India summit attend करते हैं। आ, साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम बात करें तो म्यांमार के प्रेसिडेंट 2016 में इंडिया आते हैं, एक 10 पॉइंट प्रोग्राम पर काम भी होता है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम बात करें तो स्टेट काउंसलर आंग सान सूची भी अक्टूबर में उसी साल इंडिया आती हैं। फिर 2016 में क्या होता है, समिट जो होती है बिम्स्टेक ब्रिक्स समिट, उसके अंदर भी पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये सब चीजें यहाँ पर हमें कहीं ना कहीं देखने को मिल रही हैं। आगे चल करके क्या हुआ, बायलैटरल कॉपरेशन दोनों देशों के बीच में किस तरह से डेवलप हुए उसकी बात करते हैं। यहाँ पर कमेंट है कुछ, उन कमेंट्स को देख लेते हैं। अक्षय का यहाँ पर कमेंट है, सर अभी इंडिया हेल्प क्यों नहीं करता म्यांमार की मिलिट्री को खत्म करने में? अक्षय भी उसी के ऊपर बात करेंगे कि क्यों नहीं करता इंडिया, क्या इंडिया की मजबूरियां हैं, अभी उसी की बात करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया, चाइना अगर इंडिया यहाँ पर म्यांमार के साथ हार्श ट्रीट बिहेव करता है, कंडेम करता है उसको, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर म्यांमार को क्रिटिसाइज करता है, तो तब क्या होगा, कहीं ना कहीं उसका फायदा चाइना उठाएगा और चाइना म्यांमार के साथ क्लोजनेस बढ़ाएगा। तो इंडिया इस टाइम पर इसलिए एक बैलेंस्ड अप्रोच लेकर के चल रहा है, दूर दूर की तरह यहां पर चल रहा है। स्टेट काउंसलर पीएम की तरह होता है, हाँ जी बिल्कुल, स्टेट काउंसलर प्रधानमंत्री के काइंड ऑफ होता है, ठीक है।
अब देखिए इकोनॉमिक कॉपरेशन की जब हम बात करते हैं, Myanmar is the only country जो कि हमारे नेबरहुड में भी है, यानी कि हम नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत भी काम कर रहे हैं उसके साथ और एक्ट ईस्ट पॉलिसी के अंदर भी काम कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर म्यांमार के साथ एक्ट ईस्ट पॉलिसी और नेबरहुड पॉलिसी दोनों में काम कर रहे हैं, यानी कि हम यहाँ पर बहुत बड़े लेवल पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने का काम कर रहे हैं। म्यांमार के साथ हमारा जो बायलैटरल ट्रेड 1980 में था वो सिर्फ 12 मिलियन डॉलर्स का था, आज की डेट में वो बढ़ करके 2.18 बिलियन डॉलर्स का हो गया है 2016-17 में, और अब और बढ़ गया है। तो कहीं ना कहीं म्यांमार के साथ बायलैटरल ट्रेड हमारा बहुत बेहतरीन है। इसके अलावा हम म्यांमार के साथ duty free tariff preference scheme के ऊपर काम करते हैं, ड्यूटी फ्री ट्रेड यहाँ पर होता है। काफी सारी इंडियन कंपनीज ऐसी हैं जिन्होंने म्यांमार के एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्ट करा हुआ है, जैसे कि एस्सार हो गया, गेल हो गया, gas authority of India limited, ONGC Videsh हो गया। इन सब ने म्यांमार के जो बेसिकली एनर्जी सेक्टर है वहां पर बहुत बड़े लेवल पर इन्वेस्ट करा हुआ है। साथ ही साथ काफी बड़े लेवल पर हमने बैंकिंग सेक्टर में भी म्यांमार को कॉपरेट करा हुआ है। यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया हो गया, एक्सिम बैंक हो गया, इनके भी रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस आपको म्यांमार के अंदर देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ म्यांमार के अंदर हम मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में भी काम कर रहे हैं। Banking, insurance, port network, power sector, इन सब में हम कहीं ना कहीं म्यांमार के साथ मिलके काम कर रहे हैं। एक डीपर एंगेजमेंट हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा कनेक्टिविटी की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना। कनेक्टिविटी को अगर आप यहां पर देखते हैं तो हम कनेक्टिविटी की बात जब करते हैं तो इंडिया और म्यांमार हम दो कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे हैं। पहला है Kaladan multi modal transit transport project. क्या है ये? मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट की जब हम बात करते हैं तो इंडिया का क्या प्लान है, ये है कालादान का। ये इधर देखो आप, दिस मैप. कालादान में क्या है, बेसिकली वेस्ट बंगाल से हम चलेंगे और वेस्ट बंगाल से हम सी के रूट होते हुए, ठीक है, बे ऑफ बंगाल को क्रॉस करते हुए इधर ये सितवे पोर्ट पर आकर के रुकेंगे। ये जो सितवे पोर्ट है ये बेसिकली इंडिया डेवलप कर रहा है, ठीक है, this port is being developed by India. हम सितवे पोर्ट पर आकर के रुकेंगे। फिर ये ब्लू वाला जो लाइन दिख रही है, this this line, this is the Kaladan river. यहां से क्या होगा, यहां से हमारे गुड्स जो हैं कालादान रिवर से होते हुए इस जगह तक पहुंचेंगे, पलेतवा जिसका नाम है, और यहां से कलेतवा और पलेतवा से बाय रोड होते हुए मिजोरम पहुंच जाएंगे। तो कहीं ना कहीं यहां पर हम जो घूम के आते पूरा, वो हमारा रूट अब बच रहा है। अब हम सी रूट से होते हुए, कालादान रिवर से होते हुए इस तरीके से म्यांमार में एंट्री कर लेंगे। ये जो है सिर्फ और सिर्फ 539 किलोमीटर का है और लगभग लगभग 1200 किलोमीटर हमारे यहाँ पर बचेंगे। ये जो प्रोजेक्ट है ये 2008 में दोनों कंट्रीज के बीच में साइन हुआ था और आज की डेट में फाइनल फेज के अंदर ये है।
इस प्रोजेक्ट में काफी सारी प्रॉब्लम्स भी हमें देखने को मिली, चाहे म्यांमार के अंदर Military Coup का होना हो या उससे पहले रोहिंग्या क्राइसिस का होना हो, क्योंकि जब हम ये सितवे पोर्ट की बात करते हैं तो this is the only region जहां पर हमें कौन देखने को मिलते हैं, जहां पर हमें रोहिंग्याज देखने को मिलते हैं। तो खैर म्यांमार यहाँ पर, म्यांमार के अंदर हम Kaladan multi modal transport project भी काम कर रहे हैं। साथ ही साथ म्यांमार के साथ हम क्या कर रहे हैं, म्यांमार के साथ हम एशियन ट्राइलेटरल हाईवे को लेकर के भी काम कर रहे हैं। इसमें क्या होगा, ये हाईवे जो है इंडिया को एशियन कंट्रीज के साथ जोड़ेगा। कैसे? हम यहां से इंडिया से चलेंगे, म्यांमार को क्रॉस करते हुए सीधा Thailand, that is a Asian country, वहां पर पहुंच जाएंगे। <coughs> तो ये, ये जो हाईवे है कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किस पर्पज से? ये हाईवे हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर हमें एशियान के अंदर एंट्री चाहिए, ठीक है। तो ये हाईवे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इस हाईवे के ऊपर फिलहाल यहाँ पर काम चल रहा है। ये सब चीजें कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर आज की डेट में देखने को मिल रही हैं। हालांकि इन प्रोजेक्ट्स के अंदर काफी ज्यादा डिले हुआ, टाइम के साथ जो होना था वो नहीं हुआ, बट स्टिल कहीं ना कहीं काम चल रहा है अभी भी। और अभी रिसेंटली हमने क्या देखा, रिसेंटली हमारे foreign affair minister S Jaishankar ji ने भी ये बात कही कि जो एक Kaladan multi modal transit project है ये बेसिकली अपने फाइनल फेज के अंदर है, है ना। तो ये बात कहीं ना कहीं हमें देखने को मिली। आगे अगर हम बात करें तो कनेक्टिविटी के अलावा डेवलपमेंट में भी हमने इंडिया ने काफी ज्यादा मदद करी है म्यांमार की। लगभग लगभग हमने म्यांमार को 2 बिलियन यूएस डॉलर्स के सॉफ्ट लोन्स प्रोवाइड करे हैं। साथ ही साथ हमने म्यांमार के साथ 10 एग्रीमेंट करा है जो कि लगभग लगभग सोशियो और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए काम करेगा। यहां पर अगर हम बात करते हैं इस एग्रीमेंट की, तो इस एग्रीमेंट में इंडिया म्यांमार के अंदर क्या करेगा, काफी सारे हायर लर्निंग इंस्टीट्यूशंस और रिसर्च इंस्टीट्यूशंस एस्टैब्लिश करेगा। Myanmar institute of information technology का एस्टैब्लिशमेंट हो गया, advance centre for agriculture research and education हो गया, साथ ही साथ आईटी स्किल्स के अंदर और इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग सेंटर्स, इन सब के अंदर इंडिया लगभग लगभग 6000 करोड़ रुपए यहां पर इन्वेस्ट करने जा रहा है। साथ ही साथ जब हम यहां पर बात करते हैं इंडिया म्यांमार के अंदर काफी जो रखाइन स्टेट है, रखाइन स्टेट जहां पर रोहिंग्या क्राइसिस हमें देखने को मिले, दिस रखाइन स्टेट, यहां पर भी फेज थ्री ऑफ, यहां पर फेज थ्री हमें देखने को मिल रहा है डेवलपमेंट असिस्टेंस का, जिसमें India education, health, agriculture, agro processing, इन सब के अंदर म्यांमार के साथ मिलकर के काम कर रहा है। रखाइन स्टेट कौन सी स्टेट है जहां पर हमें रोहिंग्या क्राइसिस देखने को मिले थे, ठीक है, ये सब काम हो रहा है। इसके अलावा डिजास्टर के टाइम पर भी इंडिया ने मदद करी। जैसे कि आपको पता है कि बे ऑफ बंगाल में काफी ज्यादा साइक्लोन्स आते हैं, तो चाहे साइक्लोन मोरा का आना हो 2017 में, कोमेन का आना हो 2015 में, या साइक्लोन नरगिस का आना हो 2008 में, इंडिया ने काफी ज्यादा मदद करी। साथ ही साथ एक अर्थक्वेक भी आया था 2010 में, तब भी इंडिया ने बहुत बड़े लेवल पर म्यांमार की मदद करी।
डिफेंस की अगर हम बात करें तो इंडिया और म्यांमार दोनों देश बायलैटरल आर्मी एक्सरसाइज करते हैं जिसका नाम है इम्बेक्स। इम्बेक्स के फुल फॉर्म क्या है? India Myanmar bilateral army exercise. साथ ही साथ दोनों देशों की आर्मी जो है क्लोजर रिलेशंस यहां पर शेयर करती है और नॉर्थ ईस्ट के अंदर इंसर्जेंसी को खत्म करने के लिए जो काफी सारे मिलिटेंट कैंप्स हैं उनको खत्म करने के लिए इंडिया और म्यांमार दोनों की आर्मी ज्वाइंट ऑपरेशंस भी चलाती है। अभी हाल फिलहाल में आपको ध्यान भी होगा, हमने इंडिया म्यांमार बॉर्डर पर हमने इन सर एक वहां पर जो है घुस करके उनको मारा था, सर्जिकल स्ट्राइक वहां पर करी थी म्यांमार के अंदर। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है नॉर्थ ईस्ट के लिए। नॉर्थ ईस्ट में अगर हम शांति बना करके रखना चाहते हैं, इंसर्जेंसी को खत्म करना चाहते हैं, तो म्यांमार हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वहां पर हो जाता है। साथ ही साथ कलादान ट्रांजिट प्रोजेक्ट जो है वो भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिकली, बिकॉज इस रीजन के अंदर म्यांमार में क्या हो रहा है, चाइना भी इन्वेस्ट कर रहा है, तो कहीं ना कहीं चाइना को काउंटर करने के लिए भी सितवे पोर्ट का होना जो कि इंडिया डेवलप कर रहा है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, इसके अलावा मल्टीलैटरल कॉपरेशन भी हम देखते हैं, बिम्स्टेक पर भी इंडिया और म्यांमार मिलकर के काम कर रहे हैं। साथ ही साथ एशियान का होना हो या मेकोंग गंगा कॉपरेशन होना हो, इंडिया और म्यांमार मिलकर काम कर रहे हैं। एक्ट ईस्ट पॉलिसी में इंडिया के लिए म्यांमार बहुत इंपॉर्टेंट है because Myanmar is the gateway to South East Asia. साथ ही साथ यहां पर अगर हम बात करें तो दोनों देशों के बीच में हमें काफी बड़े लेवल पर कॉपरेशन देखने को मिलता है, चाहे सार्क की बात हो या मल्टीलैटरल फोरम्स की बात हो। रिसेंटली क्या हुआ, रिसेंटली इंडिया ने क्या करा, म्यांमार को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर सपोर्ट करा। कैसे? जो यहां पर वोटिंग हुई उस वोटिंग के अंदर हमने क्या करा, एब्सटेन करा, हमने आर्म्स एम्बार्गो को लेकर के एब्सटेन करा, उस वोटिंग में पार्टिसिपेट नहीं करा। रीजन, क्योंकि अगर हम यहां पर म्यांमार के अगेंस्ट जाकर के वोट करते, यूनाइटेड स्टेट्स जैसी कंट्रीज की इन्फ्लुएंस में आकर के वोट करते, तो हम क्या देख सकते थे कि भाई चाइना यहां पर इसका फायदा उठाता। तो इसीलिए यहां पर हमने एब्सटेन करा वोटिंग में और हमने कहीं ना कहीं एक बैलेंस्ड अप्रोच म्यांमार की तरफ हम लेकर के आज की डेट में चल रहे हैं, बिकॉज वी डोंट वांट कि भाई हम जो चाइना है वो यहां पर बढ़े। रिसेंटली हमने क्या देखा, हमारे जो आर्मी चीफ हैं वो भी म्यांमार गए थे, उनके भी एक विजिट हमें यहाँ पर देखने को मिली। तो ये कुछ बातें यहाँ पर हैं म्यांमार से रिलेटेड। चैलेंजेस की अगर हम यहाँ पर बात करें दोनों देशों के बीच में चैलेंजेस क्या है और वे फॉरवर्ड क्या है, अब उस दोनों चीज को यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं कि क्या कुछ प्रॉब्लम्स है और क्या वे फॉरवर्ड है। कुछ कमेंट्स हैं आपके तो उन कमेंट्स को देख लेते हैं। पहले स्वाति का यहाँ पर कमेंट है, China already has control in Myanmar as it was claimed China has great role in military coup. Through military control China can fulfil its interest of establishing China Myanmar economic corridor. बिल्कुल, तभी इंडिया जो है इस टाइम पर एक बैलेंस्ड अप्रोच लेकर के चल रहा है म्यांमार के साथ। हम म्यांमार को इसीलिए क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हैं मल्टीलैटरल फोरम्स पर, because we don't want China to take that gain, है ना। तो ये एक सबसे बड़ी बात है। और बाकी देखिए म्यांमार को भी कहीं ना कहीं पता है चाइना खतरनाक ही है, तो इसलिए वो भी इंडिया की मदद चाहता है। प्रॉब्लम क्या है अभी उसी की बात करेंगे कि क्यों क्यों चाइना बार बार कोशिश कर लेता है, क्यों चाइना बार बार आगे बढ़ जाता है, उसकी बात करेंगे अभी, मैं आपको बताऊंगा मेन पॉइंट क्या है। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ और भी कमेंट्स हैं। अमित का कमेंट है, Japan if we ignoring China it can be a part of, बिल्कुल बिल्कुल वही बात है, इसलिए म्यांमार के साथ हम इस तरह के रिलेशन शेयर कर रहे हैं। संगीता का यहाँ पर कमेंट है, इंडिया फॉरेन पॉलिसी और चाइना फॉरेन पॉलिसी में क्या डिफरेंस है जिससे China easily diplomatic relation Asian countries में बनाता जा रहा है। देखिए संगीता, सबसे बड़ी बात क्या है, चाइना की चेकबुक डिप्लोमेसी। चाइना क्या करता है, पहले तो बहुत बड़े लेवल पर अपना कंट्रीज को लोन्स देता है, कंट्रीज को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराता है, फिर उनकी मार्केट्स के ऊपर कब्जा करता है और मार्केट्स पे कब्जा करने के बाद ठीक क्या करता है, उसके बाद चाइना सीधा उनके एरियाज पर कब्जा कर लेता है, जैसे कि श्रीलंका में आपने देखा, पाकिस्तान में आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। बात करें इंडिया की, इंडिया क्या है, इंडिया सामने वाली कंट्री के डिप्लोमेटिक इंटरेस्ट को साथ ही साथ इंटरनल इंटरेस्ट को कहीं ना कहीं इंडिया वहां पर रिस्पेक्ट करता है और इंडिया इस तरीके से गलत हरकतें नहीं करता। साथ ही साथ इंडिया चेकबुक डिप्लोमेसी का काम भी नहीं करता। हमारे पास इतना फालतू का पैसा भी नहीं है जितना चाइना के पास पैसा है, तो ये भी एक सबसे बड़ा पॉइंट है। और साथ ही साथ स्वाति का Myanmar is most important for India, बिल्कुल जी बिल्कुल, Myanmar is very important for north east region, we balance Bangladesh and Myanmar और रोहिंग्या वी प्रोवाइड. हाँ, अब अमित उसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए अब देखिए क्या है चैलेंजेस, क्या है। सबसे बड़ा चैलेंज है इंडिया की इंटरनल सिक्योरिटी। अगर हम चाहते हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में हमारा यहां पर शांति बनी रहे तो इंडो म्यांमार बॉर्डर जो कि अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर चार स्टेट्स के साथ शेयर होता है, वहां पर शांति के लिए हम क्या चाहते हैं कि जो भी टेरर आउटफिट्स हैं उनको खत्म करा जाए और उसमें म्यांमार का और इंडिया का कॉपरेशन होना बहुत ज्यादा जरूरी है। साथ ही साथ इस रीजन में क्या होता है, आर्म्स ट्रैफिकिंग भी होती है और ड्रग ट्रैफिकिंग भी होती है, जो कि सबसे बड़ा चैलेंज है। हालांकि दोनों देश काम कर रहे हैं। दूसरा बड़ा चैलेंज क्या है, बायलैटरल ट्रेड। जो उम्मीद थी कि बायलैटरल ट्रेड दोनों देशों के बीच में स्टैब्लिश होगा, वो कहीं ना कहीं हमें देखने को नहीं मिल रहा है। साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करते हैं तो India is the tenth largest investor in the Myanmar, तो कहीं ना कहीं वहां भी दिक्कत है। साथ ही साथ एक ट्रस्ट डेफिसिट हमें देखने को मिलता है। रीजन, अगर हम यहां पर बात करें वेरियस प्रोजेक्ट्स की, तो इंडिया की तरफ से उन प्रोजेक्ट्स के इंप्लीमेंटेशन में काफी ज्यादा डिले हुआ, चाहे कालादान मल्टी रिवर ट्रांजिट प्रोजेक्ट की आप बात कर लें या एशियन ट्राइलेटरल हाईवे की आप बात करें, इन प्रोजेक्ट्स को काफी टाइम से खत्म हो जाना चाहिए था, बट आज तक ये खत्म नहीं हुए। क्यों? इंडिया की तरफ से काफी ज्यादा डिले हुआ और इसी डिले का किसने फायदा उठाया? चाइना ने फायदा उठाया। चाइना ने यहां पर सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल भी करा और ट्रेड और इकोनॉमिक रिलेशंस भी म्यांमार के साथ एस्टैब्लिश करे और आज की डेट में बहुत बड़े लेवल पर एक इंफ्रास्ट्रक्चर म्यांमार के अंदर चाइना का डेवलप्ड है और वो कर रहा है। साथ ही साथ चाइना के अंदर वो म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाने की भी बात कर रहा है और ये सबसे बड़ा थ्रेट आज की डेट में इंडिया के लिए है। अगर मैं आपको यहां पर दिखाने की कोशिश करूं कॉरिडोर की, तो चाइना क्या चाहता है कि सेंट्रल चाइना से Myanmar को कनेक्ट कर लिया जाए और दो पोर्ट यांगोंग और क्याफाकू, ये जो अजीब सा नाम है देख लेना, इसको कनेक्ट करने की बात कर रहा है। यांगोंग पोर्ट ऑलरेडी 70% तक डेवलप कर चुका है और ये जो पोर्ट है इसको लेकर के बातचीत चल रही है, काम चल रहा है। तो ये दोनों चीज जो है सबसे बड़े चैलेंजेस हैं इंडिया के सामने। इंडिया ने क्या करा, इंडिया ने भी सितवे पोर्ट को यहां पर डेवलप करा इस रीजन के अंदर, बट उसके अंदर भी क्या हुआ, डिले हमें हमारा हो गया। <coughs> तो ये एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और हमारे डिले का, हमारी देरी का चाइना क्या करता है, फायदा उठा लेता है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है हमारे सामने, ठीक है। साथ ही साथ क्या है, अभी रिसेंट Military Coup की बात करें, इस रिसेंट Military Coup ने चाइना इंडिया के आगे कुछ डिफिकल्टीज पैदा कर दी हैं। कैसे? इंडिया आपको पता है डेमोक्रेसी की बात करता है मल्टीलैटरल फोरम्स पर, और आज की डेट में इंडिया कोई भी हार्श रिएक्शन नहीं दे सकता म्यांमार के अगेंस्ट। यूएसए क्या कह रहा है, यूएसए कह रहा है कि भाई इंडिया सपोर्ट करे यूएसए को, क्योंकि यूएसए ने क्या करा, सैंक्शंस लगा दिए म्यांमार के ऊपर। बट इंडिया वो सपोर्ट इसलिए नहीं कर सकता बिकॉज अगर इंडिया यहां पर सपोर्ट करेगा तो it will only benefit China, है ना। तो इंडिया यहां पर इसलिए एक हार्श स्टेटमेंट को अवॉइड कर रहा है और एक बैलेंस्ड अप्रोच म्यांमार के साथ लेकर के चल रहा है। साथ ही साथ इंडिया बीच बीच में क्या करता है, इंडिया बीच बीच में बोल देता है कि भाई हम कंडेम करते हैं वायलेंस को, हम कड़ी निंदा करते हैं, बस बातें कर देता है और कोई एक्शन नहीं ले रहा। तो ये अच्छी बात है, क्योंकि अगर हम यहां पर कोई एक्शन लेंगे तो चाइना उसका फिर फायदा उठा सकता है। ये एक पॉइंट है। बात करें रोहिंग्या रेफ्यूजीज की, तो रोहिंग्या रेफ्यूजीज कहीं ना कहीं इंडिया के लिए एक सिरदर्दी हैं। कैसे? Because there are some refugees जो इंडिया में भी रह रहे हैं और सबसे बड़ा मेजर पोर्शन बांग्लादेश में भी रह रहा है। तो जितना जल्दी ये रोहिंग्या इशू रिजॉल्व हो जाएगा उतना ही जल्दी म्यांमार और बांग्लादेश के रिलेशंस को इंडिया इजीली मैनेज कर पाएगा, है ना, और इकोनॉमिक कॉपरेशन को ज्यादा बेहतर कर पाएगा। बिकॉज अभी म्यांमार और बांग्लादेश के बीच में जो टेंशन हैं वो रोहिंग्या रेफ्यूजीज को लेकर के ही हैं, because Bangladesh is the country जिसको सबसे ज्यादा रोहिंग्यास की वजह से सफर करना पड़ा है। अब ये रोहिंग्यास कौन है, कैसे हैं, इनके बारे में भी ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। जब हम बात करते हैं 1826 से लेकर के 1948 की, तो काफी सारे मुस्लिम्स को जो है ब्रिटिश कहां लेकर के आए, म्यांमार लेकर के आए एज अ प्लांटेशन वर्कर। इनको काम करने के लिए यहां पर ये लेकर के आए। हुआ क्या, 2014 में इन लोगों को यहां पर जो है बाहर क्यों करा गया, बिकॉज यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर रोहिंग्यास को सिटीजनशिप, जो म्यांमार अपने यहां पर एक सिटीजनशिप लॉ लेकर के आया था, उसके अंदर इनको सिटीजनशिप नहीं दी गई, जिस वजह से क्या हुआ, इनको यहां पर बाहर की तरफ जाना पड़ा। और हम क्या देखते हैं कि लगभग लगभग ये लोग थाईलैंड भी पहुंच गए हैं और साथ ही साथ ये इंडिया भी पहुंच गए हैं, सबसे ज्यादा बांग्लादेश पहुंचे हैं 3 लाख के आसपास। तो ये सब प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं हमें देखने को मिल जाती हैं, ठीक है, बिकॉज कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर हम बात करें रोहिंग्यास की, तो रोहिंग्यास जो है इस रीजन के अंदर, ये दिस रीजन, ये राखाइन स्टेट के अंदर ये लोग थे और रखाइन स्टेट को ये लोग क्या बोलते थे, रोहिंग्या बोलते थे म्यांमार की लैंग्वेज में, तो इसलिए इसको रोहिंग्या बोला जाता है इन सबको। तो ये एक सबसे बड़ा पॉइंट है। ब्रीफली मैंने आपको समझा दिया क्या मुद्दा है। अभी न्यूज में क्यों था, अभी न्यूज में ये था कि बांग्लादेश के अंदर कॉक्स बाजार वाले एरिया में ये लोग काफी ज्यादा बढ़ गए थे, इसलिए बांग्लादेश ने क्या करा, इनको भाषण चार करके एक आइलैंड है उसके ऊपर लगभग लगभग एक लाख रोहिंग्या रेफ्यूजीज को एस्टैब्लिश कर दिया, ट्रांसफर कर दिया। और वो जो आइलैंड है वो बेसिकली फ्लड के पॉइंट ऑफ व्यू से खतरा माना जा रहा है, जिसका यूनाइटेड नेशंस काफी ज्यादा विरोध कर रहा था, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ओके। साथ में वे फॉरवर्ड क्या है, क्या कुछ कर सकते हैं। यहां तक किसी का कोई डाउट है तो पहले एक बार डाउट बता दो, कुछ भी डाउट हो तो एक बार क्लियर कर लो मेरे से। डाउट नहीं है, चीजें समझ आ गई हैं तो कमेंट सेक्शन में वो भी बता दो और वीडियो को लाइक भी कर दो आप लोग। कुछ कमेंट्स है उन कमेंट्स को भी देख लेते हैं। चाइना का बहिष्कार हुआ during the protest in Myanmar, बिल्कुल वही तो चीज है ना, वही इंडिया मिस नहीं करना चाहता। अगर इंडिया यहां पर कहीं ना कहीं वही चीज मिस नहीं करना चाहता, इंडिया वही टर्मोइल को चाइना के अगेंस्ट यूज करना चाहता है, तो वो एक सबसे बड़ा पॉइंट है। One trilateral discussion was there between India, Myanmar, Thailand to make highway and colour. हाँ हो गया स्वाति, उसको हमने डिस्कस कर लिया है यहाँ पर। आ, स्वाति का यहाँ पर एक और कमेंट है, through connectivity of Hambantota port, Gwadar port, China can surround India. हाँ जी, इस रीजन के अंदर सराउंड करने के लिए ये सब काम चाइना कर रहा है कहीं ना कहीं, और इसीलिए हम सितवे पोर्ट के ऊपर भी काम कर रहे हैं और दूसरा छबार पोर्ट के ऊपर भी काम कर रहे हैं। बट दिक्कत क्या हुई, हमारे तरफ से डिले, लगातार डिले, चाहे ईरान का मामला हो या इंडिया का मामला हो, हमारी तरफ से जो लगातार डिले होते चले गए उसमें प्रॉब्लम्स आ गई, ठीक है। पवन का यहाँ पर कमेंट है, सर आपकी संजीव वर्मा की प्लेलिस्ट कंप्लीट है क्या? पवन देखिए, जितने भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं we have covered all of them. हाँ, बाकी चार पांच आ, कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जिनको कवर नहीं करा है because they are not much important. जो भी इंपॉर्टेंट बेसिक चैप्टर्स हैं उन सबको मैंने कवर ऑलरेडी करा हुआ है, ठीक है। हाँ जी, तो यहाँ पर किसी का कोई डाउट है तो प्लीज अपना डाउट आप मेरे से पूछ लें। डाउट नहीं है, चीजें क्लियर हैं तो वीडियो को लाइक कर दें अगर आपने अब तक लाइक नहीं करा। अब बात करते हैं वे फॉरवर्ड की। अगर देखिए इंडिया चाहता है कि 2024 तक इंडिया की इकोनॉमी पांच ट्रिलियन डॉलर्स की हो जाए, तो उसके लिए म्यांमार बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज म्यांमार के थ्रू ही हम क्या कर पाएंगे, कनेक्टिविटी को बढ़ा पाएंगे और साथ ही साथ हम साउथ ईस्ट एशिया तक पहुंच पाएंगे। तो इसीलिए इंडिया म्यांमार इकोनॉमिक रिलेशंस को इंप्रूव करने की जरूरत है और कनेक्टिविटी को बढ़ाने की जरूरत है। इसलिए कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट जो हो गया हमारा और इंडिया म्यांमार थाईलैंड जो ट्राइलेटरल हाईवे हो गया, इसको हमें तेजी के साथ काम करना है, इस पे हमें पीछे नहीं हटना है, ये सबसे बड़ी बात है। साथ में क्या, एशियान से हमारा जो लिंक है वो म्यांमार के थ्रू ही है, तो म्यांमार में हमारी पकड़ होना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए हमें काम करना रहना चाहिए। साथ ही साथ जैसे कि आपको पता है कि साउथ ईस्ट एशिया के लिए इंडिया का गेटवे है म्यांमार, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है म्यांमार के साथ एक फ्रूटफुल रिलेशन एस्टैब्लिश करना। इसके अलावा जो भी यहाँ पर इंटरनल और एक्सटर्नल फोर्सेज हैं, यानी कि जो बॉर्डर को लेकर के दिक्कतें हैं, तो बॉर्डर मैनेजमेंट और जो बॉर्डर सिक्योरिटी है उसके ऊपर काम करने की हमें दोनों देशों को जरूरत है। साथ ही साथ जब हम यहाँ पर बात करते हैं, फाइनली अगर आप यहाँ पर देखें तो मल्टीलैटरल फोरम्स के ऊपर भी एशियान हो गया, बिम्स्टेक हो गया, यूनाइटेड नेशंस हो गया, वहां पर हमें म्यांमार के साथ एक अच्छे रिलेशंस बना करके चलने की बहुत ज्यादा जरूरत है। ठीक है, तो ये था गाइस आज का हमारा सेशन। आज के सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। आज के सेशन में हमने डिटेल के साथ इंडिया म्यांमार रिलेशंस को यहाँ पर डिस्कस करा और हमने यहाँ पर हर एक चीज को डिस्कस करा कि भाई किस तरीके से यहाँ पर दोनों देशों के बीच का जो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि रिलेशन है वो इवॉल्व हुआ और कैसे दोनों देशों के बीच में आज की डेट में हमें रिलेशंस देखने को मिल रहा है और कैसे इंडिया एक बैलेंस्ड अप्रोच फॉलो कर रहा है। ठीक है, तो ये था गाइस आज का हमारा सेशन। अगर आपका किसी का कोई भी डाउट है तो प्लीज आप अपना डाउट कमेंट सेक्शन में मेरे को बता दें। डाउट नहीं है, चीजें क्लियर है, सब समझ आ गया है, तो प्लीज वो भी कमेंट सेक्शन में बताएं कि दैट एवरीथिंग इज क्लियर, और साथ साथ वीडियो को लाइक भी जरूर करें अगर आपको आज का सेशन पसंद आया हो तो। कल कल हम बात करेंगे most probably India Pakistan relations के बारे में। ठीक है, कल इंडिया पाक रिलेशंस को डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, अमित का यहाँ पर कमेंट है, सर एशियान के बारे में बताना। टेंशन मत लीजिए अमित, एशियान के बारे में भी डिस्कस करेंगे, बट जब आप एशियान की बात करते हैं तो एशियान के अंदर साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हमें देखने को मिलती हैं। साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज ने मिलकर के एक ग्रुपिंग बनाई है। इसके अंदर Thailand, Vietnam, Singapore, Indonesia, Malaysia, है ना, ये सब कंट्रीज हमें इनके अंदर देखने को मिल जाती हैं। ओके, स्वाति का कमेंट है यहाँ पर, but India is developing Andaman Nicobar as from in there India can strict observation on Malacca trade. बिल्कुल ऐसा नहीं है, इंडिया भी बहुत बड़े लेवल पर, हर एक लेवल पर हम लोग काम कर रहे हैं इस टाइम पर, और कहीं ना कहीं इंटरनल सिक्योरिटी और एक्सटर्नल सिक्योरिटी दोनों, हमारी नेशनल सिक्योरिटी हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर बात करें नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट की खास तौर पर, तो भले ही आ, कई मामलों में गलतियां रही हो, बट नेशनल सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कहीं ना कहीं भारत सरकार जो इस टाइम पर नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट है वो काफी ज्यादा एग्रेसिव है, है ना। तो वही एक सबसे बड़ी बात है जो कि बहुत अच्छी बात भी है, and that is the good thing which I like the most about the Modi government, है ना। तो ये एक सबसे बड़ी बात है। चलिए आज के सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। और बाकी ये जो पीडीएफ है ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर गिवन है। So thank you everyone for watching this session. I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कर देना और साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना वीडियो को। ओके, तो चलिए, thank you, good bye, good luck, have a very good day. जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।